नमस्ते दोस्तो मीनू के फ्रांट गार्डन में आपनों का बहुत बहुत श्वागत है दोस्तो तो देखिए आज मैं अपने फ्रांट गार्डन में क्या करने जा रही हूँ तो आप लोगों ने देखा मेरे front garden में बहुत सारी मिर्च लगी हुई है दोस्तो और मैं उसी मिर्च से बहुत सारा पौधा भी तयार कर ली हूँ दो तरह के मिर्च के पौधे मैंने तयार कर ली है और जो कि transplant करने लायक हो गया है तो पाट में तो अभी नहीं कर रही फिलाल आज मैं front में सोच रही हूँ कुछ पौधे को transplant कर लूँ तो चलिए देखते हैं कि front में मिर्ची का पौधा मैं कैसे लगा रही हूँ देखे दोस्तों तो ये मिर्ची का पवधा है तो इसमें से देखे मैं मिर्ची निकाल ले हूँ और मिर्ची का पवधा जब भी निकाले छोटे छोटे पवधे तो थोड़ा सा नमी बना देंगे तो आराम से इस तरह से निकल जाएगा तो देखे, दो पौधे, फ्रांट में मैं दो पौधे एक में करके लगाती हूँ तो यहाँ पर देखे, थोड़ा सा गुड़ाई करूँगी इस तरह से और फिर देखे, इसमें एक में दो पौधे करके इस तरह से लगा दूँगी और हलके हाँ से थोड़ा सा प्रेस कर दें और इसके बाद देखे इसमें इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी दे दे देखे दोस्तों मैंने धे सारा मिर्ची का पौधा फ्रांट गार्डन में ट्रांस्प्रांट कर लिया है यहां से और समय थोड़ा थोड़ा पानी एड़ कर दी हूँ और साम का समय है दोस्तों साम के समय ही कोई भी पौधा आप कहीं पर भी ट्रांस्प्रांट कर सकते हैं दोस्तों और लगभग ये 5-6 साल पुराना पौधा है और बहुत ज्यादा इसमें फ्रूटिंग होती रहती है और लगभग एक महीने से इस मिर्ची से मैं मिर्ची हर्वेश्ट कर रही हूं देखें यहां पर बहुत सारी मिर्चिया लग रही है और यहां पर देखें रेट से इसमें फ्रूटिंग होती रह रही है और लगातार हर्वेश्ट लग रहा है ठंडी बर मुझे मिर्ची करिदना नहीं पड़ेगा इन मिर्चियों से मिर्ची हर्वेश्ट करती रहोगी तो इस तरह से आप भी अपने उन गार्डें में यदि फ्रांट गार्डें हो तो में बहुत ही आसान है मिर्ची से ही मिर्ची का पौधा तयार करके अब भीर सारा मिर्ची का पौधा लगा सकते हैं और देखिए यह लगा करके तीन चार दिन तक लगातार साम को थोड़ा-सबड़ा पानी एड़ करते रहें फ्रांट में जब लगा रहे हैं तो और इस तीन जब भी मैं इस मिर्ची के पौधे को किसी पाट में लगाऊंगी च्छट पर तो जरूर से सेयर करूंगी आपके साथ ताकि जिसके पास फ्रांट नहीं है वह च्छट पर पाट में भी लगा करके मिर्ची का पौधा अपना हर्वेश्ट कर सकते हैं और आरगनिक मिर्चिया खा सकते हैं बहुत ही आसान है बहुत ही इजी तरीके से मिर्ची हो जाती है दोस्तों तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक के एर हैपी गार्डेन